देश के चहुमुखी विकास के लिए बेहत सरूरी होता है कि देश के नागरिक विभिन शेत्रों में अपना सकारात्मक योगदान देते रहें। समाज में कुछ ऐसे अनुकर्णिय व्यक्तित्व होते हैं जो अपनी दूर्दर्शिता, निष्ठा और समर्पन की भावना से समाज में कुछ बहतर पतलाव लाने का निरंतर प्रयास करते रहते हैं। डॉक्टर मंगलम स्वामी नाथन एक ऐसी ही शक्सियत थी, जिन्होंने पत्रकारिता, लेखन, कला, संस्कृती और सेवा के शेत्र में महत्वपून योगदान दिया है। डॉक्टर मंगलम स्वामी नाथन के महत्वपून योगदान को याद करते हुए, 29 नवंबर 2018 को उनकी जन्म जयनती पर एक संस्था की नीव रखी गए, जिसको नाम दिया गया डॉक्टर मंगलम स्वामी नाथन फाउंडेशन। इस वर्ष 29 नवंबर को दिल्ली के NDMC आडिटोरियम में इस संस्था द्वारा पुरसकार वितरन समारों आयोजित किया गया, जिसमें ऐसे पांच व्यक्तियों को पुरसकार से नवाजा गया, जिन्होंने समाज के विभिन शेतरों के विकास में अपना महत्वपून कारेक्रम की शुरुवात एक डॉक्यूमेंटरी की स्क्रीनिंग से की गई, जो की डॉक्तर मंगलम स्वामिनाथन के जीवन पर आधारित थी. इस डॉक्यूमेंटरी की स्क्रीनिंग के बाद मुख्य अतिथियों द्वारा दीप प्रजवलन किया गया, जिनमें संस्था के राश्ट्रिय कारेकारी अध्यक श्री जेपी नडड़ा, संस्था के चीफ पैटर्न डॉक्तर मुल्ली मनोहर जोशी शामिल थे. इसके उपरान सभी मंचा सीन अतिथियों का स्वागत किया गया. स्वागत के बाद मधुर मही राश्ट्रिय गीत बंदे मातरम का गायन हुआ. बंदे मातरम सुझ लाम सुफ लाम मलय अजसी तिलाम सस्ष्याम लाम मातरम बंदे मातरम सुब्रे जोच्छन पुल की तेयामनी फूल कौश मेडल द्रौमत लेशो भीनीम सुफ लाम सुफ लाम सुफ लाम सुफ लाम बंदे मातरम सुख दाम वर्दाम मातरम बंदे मातरम गायन के बाद, Dr. R. Bala Shankar ने मंच सभालते हुए, सभी अतितियों का स्वागत कर सभा को संभूतित किया. बातोररर प्रेशनाप था इंथ झाली इंवले लैङने कि औां नेसंडिटर जてनग कर प्रिंटर प्रेशना मुपक्डख़त कर पोसुरण से सभ्राथ प्रेंश पूसटीन से कर दोTrंट्या कर से כ tampент следैंष नेतितुन च्रीविजियों नहीं की इतनी हρίमात उनर वब दॉचत adaाबा पी! आच्पीज नहा है जार प्रिψावने इता ही, युकीजे वो वणे खरणियोंकी в को थे fewग ऑग거든, खरणसे फिंवे बियन के लाद सिंग है and she was working on that she had interviewed almost 18 scientists of the country the top scientists for this purpose then she wanted to do some social work she wanted to help the young people and get children in slums go to schools and that kind of she wanted to do some human service so when I started this fermentation in fact this was a completion of her dream because she thought that Vala once Sarthak my son he's fine and he's settled we'll put all our energy all our savings on some social activities because we did not inherit in them from our parents the same way Sarthak will be on his own on his own feet but all our savings will go to social activities this foundation in fact is my survival instinct with Mangala's death in fact I lost all chance in a whole desire to leave I decided to go ahead and do what she wanted to do this is a work in progress what we are doing today is in fact just a small beginning we thought of starting it with the national awards for excellence because Mangala was very keen and particular about developing societies social activities research work good journalism and also she was very passionate about science reporting this is a dying profession because there are many professions that are dying in our country science reporting is one of them Dr. R. Balashankar ke bhavuk sambodhan ke baad Manchaasin atithiyon ne bhi sabha ko sambodhit karte huye Dr. Mangalam swaminathan ke yogadana par prakash tala B Challo-karte huye Dr. migrant понyaa part now and I have gözlecao burning Ooo 있습니다. See that I created this within our parents who are very bilderate This is a very long way of those that are a glorious way in support of their lives as well sein human´suni They are ona Japan Pape San довольно Yeah Na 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 alreadyni और हमें इस बात का स्मरन रखना चाहिए एकि वो इस बात को भूले नहीं है कि उनके स्वयम के जीवन को बहुत हद तक सफल बनाने में डॉक्टर मंगला का कितना बड़ा सहयोग था और जो मंगला की अपनी इच्छा थी वो जो उसकी जीवन काल में भी जैसे पूरा करना चाहती थी वो शायद उसको पूरा करने की जिम्मेदारी बाला शंकर जी के उपर शोड़ गई परचे बहुत पुराना था उनसे भी और मंगला से भी मंगला नकेवल बाला शंकर जी के लिए ही महत्वपूर थी बलके उनके जितने भी सहयोगी थे उन सब के लिए भी वो बहुत महत्वपूर्ण थी और इसलिए जब उनों ने मुझे इस संस्थान के चीफ पेटरन के नाते काम करने के लिए सुझाव दिया तो मैंने उसे सहर्ष स्विकार कर लिया मैं ऐसा समझता हूँ कि ये न्यास एक संस्थान जिसका परिशे अभी डॉक्टर बाला शंकर जी ने दिया वो सही माने में परतिभाओं का चैन करके और विभिन नक्षेत्रों में उनका योगदान समाज के सामने प्रस्तत करेगा मंगला की रुची पत्रकारिता में थी तो पत्रकारिता के लिए सम्मान है लेखन में थी उसके लिए सम्मान है समाज सेवा में थी उसके लिए सम्मान है संगीत में थो थी ही लेकिन साथ ही साथ सेवा में भी थी दिव्यांगों का बहुत बड़ा कायर करने की उनकी हमेशा इच्छा रही और करती भी रही In fact, when I look at the audience here, I am reminded of what the critic Dryden said about the Chaucer's characters here is God's plenty. The one person who is conspicuous by her absence is Dr. Mangalam Swaminathan who unfortunately left for her heavenly abode so abruptly, so prematurely. I would say that it is like the Cheshire Cat in Louis Carroll's novel, Alice in the Wonderland. The Cheshire Cat leaves its smile even when it disappears. Mangalam Swaminathan has disappeared but her smile is all around us to inspire us, to encourage us. In fact, Mangalam Swaminathan has been a very vibrant personality. She loved humanity, she loved people, she loved life and she got in return a lot of love and affection from all those around her. She was a role model for people to emulate. She was always brilliant, bright, wonderful personality who inspired and shed a lot of sweetness and light everywhere. Now these awards have been instituted by Dr. Mangalam Swaminathan Foundation. As Murali Manavar Joshi ji said, by our beloved and dear husband, Sri Dr. Bhadesankar ji, this I consider as a beautiful requiem by the husband of the dear departed. It was a very difficult task for the grand jury to decide the awardees. There are more than 2000 entries. The grand jury took a lot of patiently the exam and scrutinized each and every entry. In fact, it was all one better than the other. So Mangalam ji ke saad bhi kuchy saad bhi kuchy saad bhi kuchy saad bhi kuchy saad kama kiya hai. Or doonho ke saad sath sath kama nai kiya, alag alag kiya. Pahle Bala Shankar ji ke saad lag bak dhu tien varsh ham nai saad kama kiya. Or phir mangalam ji ke saad kama kausar mila. Or jitnye dhin minne mangalam ji ke saad kama kiya hai. Yaehi mehsus kiya ki ki tiaag, sumrpund, और निश्ठा किसी संस्था के साथ किसी काम के साथ कैसे जोड़ी जा सकती है ये उनसे सीख़ना चाहिए अभी बालشंकर जी ने उलेक भी किया कि वो लगातार अकादिमिक काम करना चाहती थी लेकिन इंद्रा गांधी राश्ट्री कला केंद्र में जो काम वो कर रही थी जो दायत उनके पास था उसमें उन्हें प्रोग्राम्स औरग्राम्स करना थे कि कुछ दिनों में डॉक्टर मंगलम स्वामी नाथन आई जी एंसिये का चहरा बन गई थी और आई जी एंसिये का चहरा बनना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है तो ऐसा समर्पन अद्भुत समर्पन और उसके साथ पूरे समय हसकर काम करना हसते हुए काम कर करना ये एक बहुत बड़ी बात पंगलम जी की विशेश्टा थी और हम लोग सभी जानते हैं जो लोग आई जी एंसिये में मेरे कुछ साथ ही यहां आई जी एंसिये के भी बैठे हैं और निश्चित तोरप हम सब ने यह महसूस किया कि जितने दिन वो हमारे साथ आई जी पुरसकार विजेताओं को सम्मानित किया गया इस समहरों में सुश्री रंजना नारायन को लाइफटाइम अचीव्मेंट समर्पन और विश्वस्निय कोशल के लिए डॉक्टर मंगलम स्वामिनाथन नाशनल अवार्ड फॉर एक्सिलिंस इन जर्नलिसम से नवासा गया श् संगीत को एक अलग स्थान दिलाने के प्रयासों के लिए डॉक्टर मंगलम स्वामिनाथन नाशनल अवार्ड फॉर एक्सिलिंस इन आर्ट एंड कल्चर से नवासा कया चिकित्सा के शेत्र में अनाचार, माफिया, दवायों के अधिक मूले आधी जैसी समस्याओं को उजा के रूप में सम्मानित किया गया। कैरिला की संस्था सेवा भारती को डॉक्टर मंगलम स्वामिनाथन नाशनल अवार्ड फॉर एक्सिलिंस इन दी फील्ड ऑफ सोशल सर्विस से सम्मानित किया गया। इस वर्ष्ट से इस पुरसकार को देश के विख्यात नेता श्री दक दक्तोपंत थेंगडी के नाम से रखा गया है और पुरसकार को श्री दक्तोपंत थेंगडी सेवा सम्मान का नाम दिया गया। इन पुरसकारों के लिए लगभग 2000 नामांकन दिये गये जिन में से इन 5 व्यक्तित्वों को अमुल्य योगदान के लिए सम्मानित किया कार्यकारी अध्यक्ष श्री जेपी नडड़ा ने सभा को संभोधित करते हुए विजिताओं को बधाई दी और अपने विचार व्यक्त किये बाला शंकर से मेरी मेरा परिचे लेट एटीज का है मैं चात्र जीवन में युबा साथी युबा नेत्रतों के दृष्टी से कारे कर रहा था विद्यारती परिशद के संगठन का काम करता था और आप जर्नलिजम में उस समय अपने भविश्य को तलाशते हुए दिल्ली में आये थे और तब हमारी मुलाकात हुई थी और आपके माध्यम से मेरी मुलाकात मंगला जी से हुई थी मैंने उसी समय एक बात भापी थी था तो मैं युवा ही लेकिन मैंने कहा था कि ये आप सिर्फ हस्बंड वाइफ नहीं है पती-पत्नी नहीं है बलकि आप एक ऐसा पर पढ़े लिखे लोग तो बहुत होते हैं लेकिन संसकार मिलना वो परिवार के कारण मिलता है और उस संसकार के साथ आप दोनो का मिलन हुआ और आपके जीवन में आपने उस दृष्टी को संजोग करके रखा आपके लिवीक बिंट बबिटाइभ अव्ड़ बूइव जाओ नवीड बन पुछ दु लाख बिविंट ट्रॉश्ट प्रॉटी लोग बिविए बंद बिल्टी लुटी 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 बदूटी संजोट शॉब लुट का इसो लुटी लुट बहुट टो जबनानों का silently उस cause को पकड़ा है बहुत सोच समझ करके अगर एवार्ड्स के दृष्टी से भी देखें तो जर्नलिजम से ले करके इनोवेशन से ले करके साइन्स के वर्क के रिपोर्टिंग से ले करके मैल प्रैक्टिस इन हेल्थ सेक्टर यह बहुत बड़ा विशेह है जिसको उन्होंने उठाया है और उसी तरीके से समाज जीवन में समाजिक दृष्टी से काम करने वाले लोग जो मैं कई वार यह कहता हूं कि कोई आवार्ड से ज़्यादा बड़ा सैटिस्फेक्शन इस बात पर होता है कि जिस व्यक्ती ने कारे किया है उसको अगर सैटिस्फेक्शन मिलता है अगर वो रवार्ड आप सब लोग योशी जी ने ठीक कहा कि there are winners and there are winnables मैं विनर्स को बढ़ाई देता हूं और winnables को के साथ सहनुब हूती रखता हूं क्योंकि उन्होंने भी जब 2000 entries हुई हैं और उसमें आपको it was difficult for you Mr. Bose to find out the winners I must congratulate and I congratulate the winners but I also support the winnables who have also done an excellent job समाच में बदलाव लाने की बात तो हम सब ही करते हैं लेकिन असल में बदलाव का स्त्रोत कुछ ही लोग बन पाते हैं जिनमें निश्ठा, समर्पन और त्याक की भावना होती है जिनमें सेवा भाव होता है वो सब समाज के सभी वर्गों के लिए एक मिसाल बन जाते हैं और ऐसी मिसालों को सम्मानित करना अति आवश्यक हो जाता है क्योंकि इससे दूसरों को भी कुछ अच्छा करने की प्रेड़ना मिलती है